नमस्कार दोस्तों कवश दो से धमाकेदार वापसी करने जारी है संध्या बींदड़ी यानि की दिपिका सेंग सुपरनाचुरल शो कवश तो आपको यादी होगा जिसमें आपने मोना सेंग को लीड रोल में देखा था इस शो में मोना बुरी टाक्तों से अपने पती की रक्षा करती हुई नजर आई थी इस शो को दर्श को ने काफी जादा पसंद किया था यह वज़ा है कि एक बार फिर से कवश दो दर्श को के लिए लेकर आ रहे हैं इस शो में आपको पूरी स्टार कास्ट नई दिखने वाली है कवश दो में आपको मोना सिंग के जगा दिया बात ही हम की दिपिका सिंग दिखाई देंगी जो कि संध्या बींदरी के नाम से हर घर में पॉपुलर थी दिपिका सिंग एक बार फिर से टीवी पर कमबाक कर रही है एक टाकपूर के टीवी शो कवश के दूसरे भाग में मुख्य भूमी का निभाते हुए दिपिका सिंग नज़राने वाली है हाली में इसका पहला प्रोमो रिलीस किया जा चुका है संध्या से हट कर इस बार दिपिका बेहदी अलग अंदाज और किरेदार में दिखाई दे रही है दिया और बाती हम के बाद दिपिका का ये दूसरा शो होगा इस शो के दौरान उनकी शादी हुई फिर वे मा बनी और अब वो लंबे ब्रेक के बाद वापसी कर रहे है कवश में दिपिका अपने प्यार का कवश बनती हुई नजर आएंगे सीरियल में दिपिका के अलावा आपको नमिक पॉल और विंडराना नजर आने वाले है हम आपको अपनी पिछली रिपोर्ट से ये बता चुके थी कि नमिक पॉल पहले का सौटी जिंदगी में नजर आने वाले थे लेकिन एक ता कवश जो ये दूसरा सीरियल है एक ता का उन्होंने इसमें उनको कास्ट कर लिया है वैसे हाली में इस शो का प्रोमो रिलीस किया गया है प्रोमो में दिपिका भगवान शिव की अरागना करती भी नजर आ रही है दिपिका यहाँ पर मन्नत मांगती दिख रही है क्योंकि माननेता है कि जो भी इस मंदर में सच्चे दिल से दुआ मांगता है उसकी सारी मनोकामनाएं पूरी होती है यहाँ मज़्यदार बात यह है कि शो में भी दिपिका का नाम संध्या है इसमें पहले सीरियल दिया और बाती हमें भी उनका नाम संध्या ही था हम आपको बता दे कि कवच मा शिवजात्री के प्रोमो में शो की टाइम निंग नहीं बताई गई है लेकिन हाली में नागिन तीन के ओफियर होने की खबरे सामने आ रही है ऐसे में हो सकता है कि इस सीरियल को नागिन तीन का स्लॉट दे दिया जाए वैसे हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि 2016 में नागिन तीन के ओफियर होने की खबरों के बाद कवच का टेली कास्ट किया गया था तो जैसे कि आप जानते हैं कि कवच 2 का अभी जो प्रोमो आए वो काफी जादा अच्छा है काफी जादा इंट्रेस्टिंग है अगर आप भी इंट्रेस्टेड है इस सीरियल को देखने में या फिर अगर आपने भी इसका प्रोमो देखा है तो आपका क्या रियाक्शन है आपका क्या रिस्पॉंस है हम जरूर जाना चाहेंगे आप प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें जरूर बताएं thank you so much keep watching today's for more news